खगोल विज्ञान एवं अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी केंद्र उज्जैन में बनाया जाएगा।
उच्च शिक्षा मंत्री Dr Mohan yadav ने आईआईटी इंदौर के डीएएएसई और मध्य प्रदेश विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद तथा भारत देश के अन्य प्रांतों के आईआईटी के विदग्धजनों के साथ महानंदा नगर स्थित तारामंडल के सभा कक्ष में चर्चा की। शिक्षा की उपयोगिता सिद्ध करने हेतु उज्जैन की संस्कृति एवं प्राचीन परिकल्पना को साकार करने के लिए उज्जैन में खगोल विज्ञान एवं अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी केंद्र बनाया जाना अत्यावश्यक है। इससे समाज के शिक्षा से जुड़े छात्र एवं समाज के अन्य कला के विशेषज्ञों को रोजगार मिलेगा। खगोल विज्ञान और अंतरिक्ष इंजीनियरिंग में विरासत और नवाचार केंद्र के उज्जैन में निर्माण के लिए भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान इंदौर और मध्य प्रदेश विज्ञान प्रौद्योगिकी भोपाल तथा संपूर्ण देश के बड़े आईआईटी संस्थानों के वैज्ञानिकों ने महानंदा नगर स्थित तारामंडल के सभा कक्ष में उज्जैन के विकास के संबंध में बैठक कर विचार विमर्श किया। बैठक में पूर्व विधायक सतीश मालवीय, कलेक्टर आशीष सिंह, इंदौर आईआईटी के संचालक प्रोफेसर सुहास जोशी, इंदौर आईआईटी के प्राध्यापक professor Abhirukta Dutta, doctor Anil Kothari, doctor Siddharth Savyasachi तथा बेंगलुरु, देहरादून, पुणे आदि प्रांतों एवं शहरों के आईआईटी के प्रोफेसर, विदग्धजन आदि उपस्थित थे। कार्यक्रम के पूर्व director general and scientific adviser Madhya Pradesh के डॉक्टर अनिल कोठारी ने अतिथियों का शॉल, श्रीफल, पुष्पगुच्छ एवं प्रतीक चिन्ह भेंट कर सम्मानित किया। तारामंडल में हुई संगोष्ठी में आईआईटी इंदौर एवं अन्य देश के आईआईटी के विषय विशेषज्ञों ने चर्चा की। उज्जैन में एक नवीन कैंपस को भारत सरकार एवं मध्य प्रदेश सरकार की मदद से प्रस्तावित किया है। इस संदर्भ में कई संस्थागत एवं प्रौद्योगिकी विशेषज्ञों को आमंत्रित कर एक दिवसीय संगोष्ठी में विस्तार से उज्जैन के विकास के लिए चर्चा की गई। चर्चा के दौरान उज्जैन की प्रगति, जिसमें प्रौद्योगिकी शिक्षा संबंधी प्रशिक्षण एवं उन्नति के विषय पर गहन विचार विमर्श किया गया। उपस्थित विशेषज्ञों की राय यह रही कि heritage and innovation centre in astronomy और स्पेस इंजीनियरिंग एक खगोल विज्ञान एवं अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी केंद्र उज्जैन में स्थापित किया जाना आवश्यक है। इससे उज्जैन में नवाचार की उन्नति के लिए बनाया जाएगा।
कैसे ना?
वो सैटेलाइट सेंटर का पहले था, ये अंडर the satellite centre एक सेंटर है।
ये तो ये लाल वाला जो पूरा
वो भी बनाया, वो बताया।
वो भी बताया हमने, उसमें भी, अ,
पूरा प्लान।
Say things about that centre. उसमें काफ़ी सारे कंपोनेंट्स हैं।
हाँ, ये अलग अलग
ये एस्ट्रोनॉमी एक, एक कंपोनेंट है उसका।
एक है।
उसके बाद में एक जो है उसमें वो स्किल डेवलपमेंट का एक सेंटर है।
उच्च शिक्षा मंत्री Dr Mohan yadav ने संगोष्ठी के बारे में विस्तार से जानकारी प्राप्त की और आईआईटी के माध्यम से किए जा रहे कामों की सराहना की। उन्होंने कहा कि उज्जैन की परिकल्पना को साकार करने के लिए ज्ञान विज्ञान की नगरी कही जाने वाली उज्जैन को साइंस सिटी के साथ साथ आईआईटी कैंपस उज्जैन में होने से उज्जैन के विकास में और बेहतर काम होंगे। डॉक्टर यादव ने कहा कि भौगोलिक दृष्टि से इंदौर व उज्जैन पास पास ही हैं, परंतु उज्जैन की महत्ता को और बेहतर बनाने के लिए सैद्धांतिक रूप से भारत सरकार एवं मध्य प्रदेश सरकार की मदद से स्किल डेवलपमेंट के विकास के साथ साथ आईआईटी आने से और अधिक उज्जैन को विकसित किया जाने का प्रयास होगा। आईआईटी के विद्वानों का साथ है तो निश्चित ही उज्जैन में और अच्छे विकास के काम होंगे।
देखिए, ये सिद्धांत हम जब माननीय धर्मेंद्र प्रधान जी मंत्री आए थे यहाँ, भारत सरकार शिक्षा मंत्री, और उस समय ये कल्पना की गई कि हमारे पास में जो हमारे उज्जैन का जो मान सम्मान है, वैसे मैंने कहा कि पाँच हज़ार साल पुराना ज्ञान विज्ञान का केंद्र है, ऐसे में यहाँ आईआईटी सैटेलाइट कैंपस आना चाहिए। और आईआईटी सैटेलाइट कैंपस में अलग-अलग प्रकार से क्या-क्या काम हो सकता है, तो जैसा प्राचीन हमारा अपना एस्ट्रोफिजिक्स के दृष्टि से भी आगे आधुनिक साइंस से जोड़ करके प्राचीन ज्ञान को और आगे बढ़ाने की दिशा में काम करना चाहिए। मुझे इस बात की खुशी है कि उस दिशा में हम काफ़ी आगे बढ़े हैं। स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट के दोनों विभाग, शिक्षा विभाग मिलकर के आईआईटी सैटेलाइट कैंपस के दिशा में हम काफ़ी आगे बढ़े हैं और बहुत जल्दी इसके रिजल्ट भी आएंगे।